दोस्तों टमाटर की फसल में अच्छा उत्पादा लेने के लिए उचित खात के साथ साथ उचित पानी की भी अवशकता होती है बहुत से किसान भाई है जिनको अपने पौधों को कितने मातरा में पानी देना चाहिए पता नहीं होता जिसके करण पौधों में ज़्यादा पानी या कम पानी हो जाता है और फिल जितना पादन मिलना चाहिए वो उन्हें नहीं मिल पाता जिसके करण किसान भाई हो को बहुत नुकसान होता है टमाटर के पौधों को पानी देने का कोई ऐसा फॉर्मूला तो नहीं है जिसको आप फॉलो करके पानी दे अपने पर्सनल एक्स्पिरियंस के इसाब से आपको ये सीखना पड़ेगा कि टमाटर को कितना पानी की आवश्रक्ता होता है तो आज का ये वीडियो आपको समझने में मदद करेगा कि किसी भी दिन अपने टमाटर के पौधों को कितना पानी देना चाहिए तो चलिए वीडियो को शरू करते हैं पौधो को पानी देना एक विज्ञान और कदा दोनों है इसमें महारत हासिल करने का एक तरीका है कि आप ट्राइ करे और इसमें गलती होगा तो आप इससे सीखे यदि आप पानी देने का सही तकनिकों का उप्योग करते हैं तो आप एक या दो सीजन में ही ये सब सीख जाएंगे आपको अपने टमाटर के पौधों को कब और कितने बार पानी देना चाहिए ये प्लांट के ग्रोध स्टेज, क्लाइमेट और मिट्टी के उपर निरवर करता है पहले जानते हैं कि ग्रोध के कौन से स्टेज में कितना पानी लगता है यंग पौधों को मैचेर पौधे से ज़्यादा पानी की अवशकता होती है सिडलिंग्स के अच्छे रूट ग्रोध के लिए रेगुलर पानी देना पड़ता है जब नए पौधे लगते हैं तब मिट्टी में एयर गया पाने के चांज़े से रहते हैं जिससे कि हमारा पौधा खराब हो सकता है इसलिए लगाते टाइम पानी देना बहुत ही अवशक होता है अब जानते हैं कि अलग-अलग मौसम में कितना पानी हमें देना चाहिए गर्मी के मौसम में टमाटल के पौधों को ज़्यादा पानी की अवशकता होती है फंड के दिनों में थोड़ा कम पानी लगता है बरसाथ के सीजन में बहुत ही कम पानी लगता है एक बात का और ध्यार रखना चाहिए कि गर्मी के सीजन में पानी दोपहर को ना चला है अगर पानी दोपहर में चलाएंगे तो इससे प्लान को शॉप लग सकता है जिससे की production में भी कमी आ सकता है अब जानते हैं कि कौन से मिट्टी में टमाटर के पौधों को पानी ज़्यादा लगता है और कौन से मिट्टी में पानी कम लगता है बेतिली मिट्टी में water holding capacity बहुत कम होता है जिसके कारण पानी जल्दी नीचे चले जाता है और इस वज़े से प्लांट को अच्छे से पानी नहीं मिल पाता तो हमें frequent basis पर पानी देना पड़ता है जिकनी मिट्टी का water holding capacity थोड़ा ज़्यादा होता है इसमें पानी पूरा नीचे नहीं जाता इसलिए इस मिट्टी में पौधों को कम पानी देना पड़ता है पौधों को हर दूसरे तीसरे दिन में पानी देना अवश्यक होता है पानी मिट्टी के थोड़ा गहराई तक जाना चाहिए इससे जड़ का विकास अच्छा होगा अगर हम उपर में ही पानी देंगे तो इससे जड़ का विकास रुख जाएगा और फिर प्लांट अच्छे से ग्रो नहीं कर पाएगा गहरे पानी को सुनिश्चित करने के लिए आप पानी देरे देरे छोड़े जिससे की अच्छे से पानी नीचे तक पहुँच जाए पौधों को सुबा और शाम दोनों समय पानी दे सकते हैं इस समय टेंप्रेशर थोड़ा ठंडा होता है जिससे की प्लांट पानी को अच्छे से अब्जॉब कर सकता है टमाटर की पौधों को पानी रेने का सबसे कारगर तरीका है ड्री विरिगेशन ये टेकनीक पानी की बरबादी को कम करते हुए सीरे पौधों की रूट जोन में पहुचाता है अब आप कैसे जान सकते हैं कि पौधों को पानी की जरुवत है या नहीं देखी ये जानने का सबसे असान तरीका है मिट्टी की नमी की जाच करना अपनी उंगली को मिट्टी में लगबग 1-5 इंच गहराई तक डाले यदि मिट्टी सुखी महसूस होती है तो पौधों को पानी देने का समय आ गया है दूसरा तरीका है प्लान को अच्छे से मॉनिटर करना अगर पतिया मुर्जा रहे हैं और गिर रहे हैं तो ये भी साइन है कि आपको पौधों को पानी देने की अवशक्ता है अब जानते हैं कि पौधों को कितना पानी देने की अवशक्ता है एक समानने तोर पर टमाटर के पौधों को बरसात के समय पानी देने की अवशक्ता नहीं होता और ठंडी में टमाटर के पौधों को पर डे एक लीटर पानी की अवशक्ता होती है गर्मी और धोग की स्थिती में एक लीटर से जादा पानी दगता है पानी देते समय एक चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा कि ओवर मौश्चर ना हो अगर ओवर मौश्चर हो गया तो इससे जड़ सड़न का समस्या पैदा हो सकता है अंत में अपने टमाटर के पादों को सही तरीके से पानी देना उसके विकास के लिए बहुत महत्वपूर होता है मौसम, पूर्टी के प्रकार और ग्रोथ इस्टेज जैसे फेक्टर्स हैं जो पानी की अवश्चकता को प्रभावीत कर सकते हैं अपने पौधों को रेगुलर पानी दे, ओवर वाटरिंग और अंडर वाटरिंग से बचे एफिशेंट इरिगेशन टेक्निक कर इस्तमाल करे और रेगुलरली सोईल माश्चर को भी मौनिटर करे इससे आपके पौधों का ग्रोथ बहुत ही अच्छा होगा तो दोस्तों इस वीडियो से आपको आइडिया हो गया होगा कि पौधों को कितना पानी देना चाहिए अगर इस वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर करे और ऐसी खेती से जूड़ी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे